असलामने कुम फ्रेंज कैसे हैं आप आप सब फैरियत से होंगे आज की वीडियो में हम बनाने लगी हैं लॉंच के लिए लॉपी का रायता तो राय दही लिए मैंने आदा किलो दो बड़े साइस या दर्म्यानी जितनी आप पसंद करते हैं तो लॉकी आदा किलो आदा किलो दही आदा किलो लॉकी यह हरा दनिया चौकिय यह नमग ब्लैक पेपर ग्रीन बली है जीरा पगार के लिए को मैंने ऐसे कदुपश किया है यह देख रहें आप इसके बाद मैंन करें इसको डाल देने हैं वोईल पान, यह देख definis थोड़ा साइसे और हमने यह होने अरक कुणने कि वाइल तो हम क्यों नाई से अच्छे से दभी को मिक्स कर लें अब इसमें इस स्टेज पर एड़ करना है लॉमाद और यह है अले मेर्च यह है अले मेर्च यह है अले मेर्च यह है तनिया ठीक है तोड़ा सा कट्पतनिया मैंने गाल दूश के लें निकाली है और हम इसको ऐसे इनिक्स का बहुत अच्छी से लागए अब बस राइड एक सदो मिनट हो चुके है अब हमें इसे टॉप कर देना है और इसको स्टेनर अब अब अच्छे से स्टेन हो जाएगी तो हमने इसे एड कर देना है अपने रही वाने तो फ्रेंज यह देखें इसे स्टेन करने के बाद अच्छी से प्रेस करना है आप हाथों की मदद से भी कर सकती है क्योंकि गरम बहुत था इसलिए मैंने इस्पून का इस्तमाल किय और इसे अच्छा से चिल कर लेंगे अगर हम ठंडा करके डालेंगे तो अगर मैं गरम गरम इसमें डाल दोंगी तो दही पतला हो जाएगा तो यह अच्छे से मैंने चिल कर लिया इसे फ्रिज में रख दिया था दही भी फ्रिज में रख दी थी अब हम इसे मिक्स कर हम उसकर तो हम इसे यूज करते हैं इसमें हंगा सा मगषन गी या ओलिव उल्य डाल कि ईसमें जीरा डाल कि उसे जीरे को ब्राउन कर गी उसे लगा लेते हैं बगार उसे बहुत अच्छा डियो चाहता है तो टोटली ड्राइटे का टेस्ट पदल जाता है तो यह देखे मैं जारासा लिया है गी घी मेने डाल दिया दिया जिरे को कर लेना है ब्राउन जब ही ब्राउन हो जाएगा तो हम को डु도 है बगाड तडका तो फ्रेन्ड आपने डालिय जाई करनी है और मुझे बठाना है कि आपको समर स्पेशल राइता कैसा लगा है आप इसको यूज कर सकते हैं बॉयल चावल के साथ रोटी के साथ और गर्मियों में दाल चावल के साथ भी इस्तमाल करते हैं